हाई फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माई चैनल फ्रेंड्स आज मैं आपको चेहरे के लिए एक ऐसी नाइट क्रीम बना कर दिखाऊंगी जो आपके चेहरे से दाग धब्बे, काला पन और जो आँखों के नीचे जो काला पन हो जाते हैं काले घेरे से दिखने लगते हैं, उन सभी को दूर करेगी आपको इस क्रीम को रात में लगाना है और सुबह ताजा पानी से वाश कर लेना है तीन से चार वार के इस्तमाल से ही आपको इसका असर दिखना सुरू हो जाएगा चेहरे पर से ड्राइनेस दूर होने लगेगी, चेहरा बेदाग, सुन्दर और टाइट दिखने लगेगा ये बिल्कुल नेचुरल क्रीम होगी और इसे लड़के हों चाहे लड़कियों इसे दोनों ही इस्तमाल कर सकते हैं चेहरे पर जो टैनिंग हो जाती है, दाग दब्बे और निसान रह जाते हैं, उनको ये क्रीम दूर करेगी मुहासों और उनकी निसानों को जड़ से दूर करने में बहुत ज़्यादा कारगर है ये निसका बिल्कुल नेचुरल है, जिसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है जहां पर भी आपके चेहरे पर डा सरकल्स हैं, काला पन है या फिर आप इस अपने पूरे चेहरे पर भी लगा सकते हैं ये बहुती बहतरीन और आयरवेदी क्रीम है इसको नाइट में लगाने से आपको इसके बहुती अच्छ रजल्ट देखने को मिलेंगे फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर जरूर किया कीजिए साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए तो चले फ्रेंड्स इस नाइट क्रीम को बनाना शुरूर करते हैं इसको बनाने के लिए सबसे पहले आपको लेना है ऐलोवेरा जेल मैं यहाँ पर मार्केट वाला जेल यूज कर रही हूँ अगर आपके पास प्लांट वाला एलोवेरा है तो आप उसको भी यहाँ पर यूज कर सकते हैं एलोवेरा चैरे के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है यह पिंबल्स को दूर करता है हमारे चैरे पर जो काला पन हो जाता है दूप्य ऐसे उसको भी ठीक करता है और चैरे पर जो मुहासो के निसान रह जाते हैं उनको भी जर से खतम करता है अगर आपके चैरे पर जाईया हो गई है तो एलोवेरा उसको दूर करने में बहुत अच्छी चीज है आपको यहाँ पर एक चमच एलोवेरा जैल लेना है अब इसके बाद में आपको लेना है हल्दी यानि कि टर्मरिक पाउडर फ्रेंड्स हल्दी के फायदे तो आप बहुत अच्छे से जानते ही होंगे यह हल्दी कितनी गुड़कारी और कितनी अच्छी होती है हमारी स्किन के लिए यह हमारी स्किन को अंदर से निखानने का काम करती है और हमारे चेहरे पर जो दाग दब्बे होते हैं जो मौासे होते हैं उनको भी दूर करती है और चहरे को गोरा, बेदाग और चमकदार बनाती है आपको यहाँ पर इसमें एक चुटकी हल्दी एड़ करनी है quantity आप देख सकते हैं इसके बाद मैं यहाँ पर यूज करूँगी बिटामिनी के कैपसूल बिटामिनी के कैपसूल हमारे बालों के लिए और हमारी स्कीन के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं यह हमारे चहरे से दाग दब्बे जुर्रियां, जाईयां और जो काले घेरे हो जाते हैं आखों के आसपास उसको ठीक करती है साथ हमारी स्कीन को पॉलिसिंग करती है हमारी स्किन को बेदाग और चमकदार बनाती है आपको यहाँ पर बिटामेनी के दो कैपसूल इसमें एड़ करने है इस तरीके से काटके इनको इसमें एड़ करिए अब इन सभी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेना है मैं यहाँ पर थोड़ी सी क्रीम बना कर दिखा रही हूँ आप अगर चाहें तो इसे और भी इसी क्वांटिटी के अकोडिंग आप ज़्यादा बना सकते हैं क्योंकि आप इसे स्टोर भी करके रख सकते हैं इसको अच्छी तरीके से आपको मिक्स कर लेना है जब तक कि हल्दी और यह बिटामिनी के कैपसुल और एलोवेरा जेल यह तीनों आपस में अच्छे से मिक्स ना हो जाएं फ्रेंज यह बहुती अच्छी क्रीम है आप इसे बड़ी आसानी से घर पर रेडी कर सकते हैं यह आपके चहरे से दाग धबो को और जो डार सरकल हो गए हैं उनको बिल्कुल जड़ से खतम कर देगी यह बहुती बहतरीन और अजमाई हुई क्रीम है आप देख सकते हैं यह अच्छी से मिक्स हो चुका है कितनी अच्छी फोरं में बनकर तियार हुई है इसका कलर देगी आप कितना अच्छी निकल कर आया है आप चाहें तो इसे काँच के किसी कंटेनर में इस्टो करके रख सकते हैं अब मैं आपको ताती से कैसे अपलाई करना है इसको आपको रात को सोने से पहले अपने चहरे पर अच्छे से लगा लेना है जहाँ पर भी आपके चहरे पर दाग दब्बे हैं, रिंकल्स हैं, पिंपल्स हैं, डार सकल्स हैं, जुर्रियां हैं, जाईयां हैं वहाँ पर आप इसे अच्छे से लगाईए, हलके हलके हातों से आप मसाज करिए, इसको ऐसे ही लगाकर ओवरनाइट छोड़ देना है, और अगले दिन मौर्णिंग में आपको ताजा पानी से वाश कर लेना है, आप देखेंगे कि आपके चेहरे पर एक अलगी तरह की चमक यह आपकी स्किन पर एक पॉलिशिंग का काम करता है, इसके इस्तमाल से आपके चेहरे से जुरियां, जहाईयां, डार सकल्स, जहाँ पर भी काला पन है, जहाँ पर भी पिंपल्स हैं, उनके दाग दब्बे हैं, वो दीरे दीरे दूर होने लगेंगे, बहुती अच्छी औ अगर आपका कोई कोशन है, वो भी कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं उसका रिपलाई जरू करूँगी, आई होप आपको यह वीडियो पसंद आया होगा, तो प्लीज जादा से जादा इसको लाइक करिए, शेयर करिए, अपने फ्रेंड्स और फैमिली और रिलिटिप के सा अब मैं मिलूँगी आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में, एक ऐसी ही नेचरल और घरेलू रेमेडी के साथ, तब तक के लिए, बाई बाई, टेक केर, हैव नाइस डे,